Hello everybody, I am Richa Sharma and you are watching Parcham. Parcham पे अभी हम पूरे 2023 के करंट अफेयर को रिकैप में आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। पूरी सीरीज चल रही है जिसमें अलग-अलग फैकल्टी अलग-अलग टॉपिक्स का कंपाइलेशन आपके लिए ला रही है। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे gi tags. तो जनवरी से लेकर दिसंबर 2023 तक जितने भी gi tag दिए गए हैं उनके बारे में आज हम बातचीत कर लेंगे, फटाफट याद कर लेंगे, निमोनिक्स छोटे-छोटे हिंट्स मैं आपको देते चलूंगी। इससे पहले मैं बुक्स एंड ऑथर्स का कंपाइलेशन आपके लिए लाई थी, दूसरी फैकल्टीज जो हैं वो भी अलग-अलग कंपाइलेशन ला रही हैं और इन सब का एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है चैनल पे। तो ये जो वीडियो का टाइटल दिख रहा है नीचे, उस पर क्लिक कीजिए, एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन हो जाएगा, वहाँ आपको 2023 yearly current affair की एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप सारे, अ, जो भी प्रीवियस वीडियोस हैं वो देख सकते हैं। ठीक है, तो 2024 में मूव करें उससे पहले ये पूरा करंट अफेयर तैयार करके साइड में रख देते हैं। ऑल राइट, तो शुरू करते हैं and as usual kick start question से शुरू करेंगे। अगर आप करंट अफेयर पढ़ते रहे हो मेरे साथ या बाकी फैकल्टीज के साथ, डेफिनेटली आंसर कर पाओगे। बताइए, कंबम ग्रेप्स यानी कंबम अंगूर कहाँ से GI टैग्ड हैं? These are GI tag from which state? किसी न किसी साउथ इंडियन स्टेट से हैं ये GI tag. You have to tell me in the comment section. Right answer will be getting a heart from Parcham. ये आपको छोटा सा एक मोटिवेशन देगा कि हाँ जी आप तैयारी कर रहे हैं ईमानदारी से। अच्छा, पढ़ना शुरू करें उससे पहले मैं जल्दी बता दूं, बहुत से बच्चे पूछते हैं मैम जो आप पढ़ा रहे हो उसकी PDF कहाँ मिलेगी। तो अगर आपको इंडिविजुअल PDF चाहिए तो parcham classes डॉट इन यहाँ वेबसाइट है, यहाँ पे जाकर के आप ले सकते हो। लेकिन अगर आप बार बार PDF से पढ़ते हो या फिर जिन बच्चों के पास में सब्सक्रिप्शन है या PDF bank है तो आपको ऑब्वियसली जाकर के बाय नहीं करना है, आपके इसमें ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। तो सीए सब्सक्रिप्शन में सारे ही करंट अफेयर का सारे PDF आपको मिल जाते हैं जो भी हम वाईटी पे पढ़ते हैं। 2023 complete daily, weekly, monthly, 6 monthly सब कुछ आपको यहाँ मिल जाएगा और ये ईयरली कंपाइलेशन भी। और अगर आपको बाकी सारे सब्जेक्ट्स के भी चाहिए, बेटर है PDF bank पे मूव कर जाइए, ये यहाँ भी एडेड होता है। कहाँ से मिलेगा? ऑफ कोर्स parcham ऐप से मिलेगा। ठीक है जी, चलिए अब हम शुरू करते हैं फटाफट से जानने से, पर्टिकुलरली नए बच्चों के लिए कि gi tag क्या होता है भाई, what is this GI tag all about. तो gi tag का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन या ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। तो ये एक ऐसा टैग होता है, यानी एक ऐसा सर्टिफिकेट होता है जो प्रोवाइड किया जाता है जो जो भी अप्लाई करते हैं, जिससे कि पता लगे जो भी प्रोडक्ट की आप बात कर रहे हो वो एग्रीकल्चरल हो, नेचुरली पाया जाता हो या मैन्युफैक्चर्ड हो। अगर आपने अप्लाई किया है gi tag के लिए और आपको सर्टिफिकेट मिल गया, आपको रजिस्टर कर लिया गया, तो इसका ये मतलब है कि हाँ जो प्रोडक्ट है वो इसी ज्योग्राफिकल लोकेशन को बिलोंग करता है, कोई और इस नाम से ये प्रोडक्ट नहीं बेच सकता कहीं और। जैसे कि हम बोले कोल्हापुरी चप्पल कहाँ की है? कोल्हापुर की GI tag है। क्या कोई राजस्थान में कोल्हापुरी चप्पल के नाम से कोई चप्पल बेच सकता है? नहीं बेच सकता। ठीक है, तो gi tag ये बताता है कि कौन सी डेफिनेट ज्योग्राफिकल लोकेशन को वो प्रोडक्ट बिलोंग करता है। अब जैसा मैंने कहा एग्रीकल्चरल भी हो सकता है, आप कोई गेहूं चावल दाल उगा रहे हो तो आप gi tag करवा सकते हो। लेकिन क्या आम दाल चावल gi tag हो जाएंगे जो कहीं भी उगाए जा सकते हो उसी खूबी के साथ? नहीं। इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, उनमें कोई ना कोई खास स्पेशलिटी होनी चाहिए और वो उस ज्योग्राफी की वजह से ही होनी चाहिए। जैसे कि सोजत की मेहंदी, मेहंदी कई जगह उगाई जाती है, लेकिन सोजत राजस्थान की जो मेहंदी है वो अपने कलर, अपनी खुशबू के लिए अलग ही जानी जाती है। तो सोजत की मेहंदी नाम से और कोई gi tag नहीं करवा सकता, वो वहीं की होगी और तभी gi tag मिलेगा जब कोई खास बात होगी। ठीक है, ऐसी किसी भी चीज़ को gi tag नहीं दिया जाता जो कहीं भी मिल जाती है, राइट। सो एग्रीकल्चरल हो, नेचुरल हो या मैन्युफैक्चर्ड गुड हो, कोई ना कोई रेप्यूटेशन या स्पेशल क्वालिटी रखता हो बिकॉज ऑफ इट्स ओरिजिन या प्लेस ऑफ बीइंग, और अगर आपने उसको अप्लाई कर दिया है और आपको gi tag मिल गया तो अब आप सर्टिफाइड हो जाते हो इस नाम से प्रोडक्ट बेचने के। जैसे कि कम्बम ग्रेप्स, अंगूर बहुत जगह उगाए जाते हैं, लेकिन कम्बम ग्रेप्स में जो खास बात है वो और कहीं के अंगूर में नहीं है, तो इसको gi tag मिलने के चांसेस हो जाते हैं। गॉट इट? तो gi tag बताता है ये प्रोडक्ट कौन सी ज्योग्राफिकल लोकेशन को बिलोंग करता है। कौन सी एक्ट के तहत gi tag दिए जाते हैं? Geographical indications of goods registration and protection act of 1999 के तहत ये टैग्स दिए जाते हैं। और ये कब से इफेक्ट में आई, कब से एप्लीकेशन में आई, उसके बाद ही पहला gi tag दिया गया। तो सितंबर 2003 में ये जो एक्ट है ये एनफोर्स की गई और सबसे पहला gi tag मिला दार्जिलिंग टी को 2004 में। ठीक है, याद रखना सिंपल हो गया ना। 2003 में ये एनफोर्स हुई, 2004 के अंदर पहला gi tag मिला, किसको मिला? दार्जिलिंग टी को। चाय तो बहुत तरह की होती है, असम टी, दार्जिलिंग टी, पर दार्जिलिंग टी की जो बात है वो कहीं और नहीं मिलती, इसलिए इसको gi tag कर दिया गया। गॉट इट? अच्छा, एक बार जब gi tag मिल जाता है कितने टाइम के लिए वैलिड रहता है? 10, 15, 20, 25, कितने साल? 10 इयर्स इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसको रिन्यू कराना पड़ता है वरना ये लैप्स हो जाता है। गॉट इट? तो ये मैंने आपको सारी थियरी करवा दी है। अब हम किस पे चलेंगे? अब हम एक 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 स्टेट लेंगे जहां से भी gi tag मिले हैं इस साल और वो हम फटाफट याद करेंगे। ठीक है, अगेन यस, एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, बहुत से बच्चे अभी से पूछ रहे हैं मैम जो ईयर बुक है हमारी वो कब आएगी? ईयर बुक यानी कि पूरे साल के करंट अफेयर का compilation, yearly magazine topic wise एकदम अच्छे से कॉम्प्रहेंसिव पॉइंटर्स भी हों, जिससे हमारा पूरे साल का करंट अफेयर तैयार कर ले और कोई भी एग्जाम हम फेस कर सके। 2024 एडिशन जिसमें जनवरी से दिसंबर तक की सारी न्यूज़ आ जाए, आएगी, ये जनवरी मिड तक आपके लिए अवेलेबल करवा दी जाएगी। ठीक है, तो अभी तो आप रिकैप कर लीजिए, लेकिन प्रॉपरली और भी बहुत सारे एरियाज है जो आपको कवर करने हैं, आप यहाँ से कर सकते हो। जो बच्चे सिर्फ रिविजन सीरीज के हिसाब से चाहते हैं तो सीए रफ्तार अपनी एक मैगजीन है जो चलती है, ई बुक है ये, ओके, जिसमें छः महीने की हेडलाइंस, एक एडिशन आ चुका है, दूसरा एडिशन जो है जिसमें जुलाई से दिसंबर तक की हेडलाइंस होंगी, वो फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी तक आपको अवेलेबल करवा देंगे। ठीक है जी, चलिए अब हम बढ़ेंगे एक एक स्टेट या यूनियन टेरिटरी की तरफ और उनके gi tags देखेंगे। Let's get started.
तो सबसे पहले चलते हैं जम्मू एंड कश्मीर। कहाँ चल रहे हैं हम? जम्मू एंड कश्मीर पे चलते हैं। यहाँ से बासोली पेंटिंग को GI टैग किया गया। कौन सी पेंटिंग? बासोली पेंटिंग। और ये जम्मू का सबसे पहला हैंडीक्राफ्ट था जिसको GI टैग मिला, बासोली पेंटिंग। तो बस होली खेलने गए थे हम जम्मू और वहां से जम बासोली पेंटिंग ही खरीद के ले आए। बस होली खेलने गए थे, बासोली पेंटिंग कहाँ की है? क्वेश्चन कैसे आएगा? बासोली पेंटिंग कहाँ से जीआई टैग्ड है, या इन सारी चीज़ों में से कौन सी चीज़ जम्मू एंड कश्मीर से जीआई टैग्ड है, या फिर चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे कौन सी जीआई टैग्ड है या कौन सी जीआई टैग नहीं है। ऐसे ही क्वेश्चन किए जाते हैं, सीधे सीधे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। So Basohli painting is GI tag from Jammu and Kashmir, right. बस होली खेलने गए थे जम्मू एंड कश्मीर और वहां से बासोली पेंटिंग लिया, तो जे एंड के एंड बासोली का एसोसिएशन हो जाएगा। Rajouri's Chikri wood craft, Anantnag's Mushk Budji rice receive GI tag. तो जम्मू एंड कश्मीर के दो लोकेशन से ये जो आपको राजौरी और अनंतनाग दिख रहा है ये पर्टिकुलर एरियाज हो गए, पर मोस्टली एरियाज से क्वेश्चन नहीं देखे जाते हैं, मोस्टली स्टेट वाइज पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा एम्फेसिस स्टेट को ध्यान रखने में कीजिएगा। तो जम्मू एंड कश्मीर की राजौरी की चिकरी वुड क्राफ्ट, चिकरी वुड क्राफ्ट और अनंतनाग का मुश्क बुज्जी राइस जीआई टैग हुआ है, दोनों को साथ में याद कर लेते हैं। भाई कोई जम्मू एंड कश्मीर जा रहा है, जैसे कश्मीर घूमने जा रहे हैं, तो वहां जाके कोई चिक चिक करेगा क्या? इतनी सुंदर वादियां हैं, कोई चिक चिक नहीं करता, सब इश्क मुश्क में लग जाते हैं, राइट। या फिर चिक चिक करना बहुत मुश्किल है कश्मीर में, क्योंकि इतनी सुंदर ठंडी वादियां देख करके मन खुश हो जाता है। तो चिक चिक करना मुश्किल है, चिकरी एंड मुश्क बुज्जी, ये दोनों कहाँ के हो गए? कहाँ करना मुश्किल था? कश्मीर में, तो जम्मू एंड कश्मीर के हो गए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। भद्रवाह रा, rajma and Ramban Sulai honey GI tagged हुए हैं जम्मू एंड कश्मीर से। तो जम्मू एंड कश्मीर में देखिए बहुत सारे गार्डन्स हैं, जैसे ट्यूलिप गार्डन है बहुत बड़ा, राइट। जब गार्डन होगा, बहुत सारे फूल होंगे तो मधुमक्खियाँ आएंगी, तो कोई ना कोई हनी होगा, तो सुलाई हनी हो गया। कौन सा हनी है? सुलाई हनी। और दूसरा भद्रवाह राजमा, कभी जम्मू कश्मीर का राजमा खाओगे ना, आप बोलोगे वाह क्या राजमा है, क्या बोलोगे? वाह क्या राजमा है। तो देखो आसपास ना कश्मीर की वादियाँ देखना बहुत ज़रूरी है। कश्मीर की वादियों में बैठ करके आप बोल रहे हो वाह क्या राजमा है, तो भद्रवाह राजमा और सुलाई हनी, क्योंकि आप ट्यूलिप गार्डन्स घूम रहे थे, वहाँ हनी बन रहा है, ऐसे याद कर लीजिए। ओके, सुलाई हनी, भद्रवाह राजमा, इससे पहले हमने चिकरी वुड क्राफ्ट देखा और चिक चिक करना बहुत मुश्किल था, मुश्क बुज्जी राइस देखा, उससे पहले बस होली खेलने गए थे तो बासोली पेंटिंग देख ली। ये सब कहाँ से जीआई टैग्ड है? जम्मू एंड कश्मीर से। हो गया, बस इतना ही सिंपल होता है इनको याद करना। चलो अब ये तो बताने की बात ही नहीं है। सैफरन कहाँ का? किश्तवाड़, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट का जो सैफरन है यानी केसर है, उसको भी जीआई टैग मिल गया है। तो आपसे पूछा जा सकता है इनमें से किसको जीआई टैग मिला है, तो किश्तवाड़ के केसर को भी यानी सैफरन को भी जीआई टैग मिला है। कहाँ है ये? Of course Jammu and Kashmir के अंदर है। तो ये हमने कुछ देख लिए जम्मू एंड कश्मीर के GI tags. अब हम मूव करते हैं लद्दाख, एक और यूनियन टेरिटरी हमारी लद्दाख। लद्दाख से वुड कार्विंग जो है, उनको मिला है GI tag Ladakh wood carving, और इसको लद्दाख शिंग्सकोस भी कहा जाता है, शिंग्सकोस। ओके, ये रही ये ब्यूटीफुल वुड कार्विंग जो है, इनको GI tag किया गया है। और एक नाम मैंने यहाँ डाला है जेरिंग नामग्याल जी का, क्योंकि इनको पद्मश्री मिला 2022 में और ये इसी काम में जुड़े हुए हैं बहुत सालों से और इनका पूरा परिवार इसमें डिवोटेड है। ठीक है, तो ये जेरिंग नाम नामग्याल जी का नाम भी आप थोड़ा ध्यान रखेंगे। एनीवेज कमिंग बैक, तो लद्दाख की वुड कार्विंग क्या मिला? GI tag मिला। कैसे याद रखोगे भाई? सीधे ही कर लो <laughs> क्योंकि लद्दाख के जो लैंडस्केप्स हैं ना भूरे भूरे ही हैं, ब्राउन ब्राउन ही है, कोल्ड डेजर्ट हम उसको बोलते हैं, थोड़ा कहीं स्नो दिखेगी नहीं तो धूल मिट्टी दिखती है। और वुड कार्विंग्स वो भी ब्राउन कलर की होती हैं, तो वुडन कलर का लद्दाख है हमारा, वुडन कलर की कार्विंग्स हो गई, ऐसे करके एसोसिएशन बिठा लेंगे। नेक्स्ट देखिए, Ladakh secures fourth GI tag for sea buckthorn. चौथा GI tag है लद्दाख का, और किसके लिए मिला है? सी बकथॉर्न के लिए। अब हमने अभी बोला कि लद्दाख क्या है, एक कोल्ड डेजर्ट है, तो कोल्ड डेजर्ट या डेजर्ट जो होगा उसमें तो कांटे वाली चीजें ही उगेंगी, है ना। थॉर्न, तो थॉर्न से सी बकथॉर्न आप याद रखोगे। थॉर्न कहाँ उग रहे थे? लद्दाख में। तो सी बकथॉर्न कहाँ से GI tag हुआ है? लद्दाख से हुआ है। और ये फोर्थ GI tag है लद्दाख का। तो इससे पहले तीन कौन से थे? इससे पहले सबसे पहला था, सबसे पहला एप्रिकॉट राक्से कार्पो, जो लद्दाख के एप्रिकॉट्स हैं, खुबानी जिसे बोलते हैं, वो पहला GI tag था। फिर पश्मीना वूल है, लद्दाखी वुड कार्विंग है जो अभी हमने इससे पहले वाली स्लाइड में देखा, और अब ये सी बकथॉर्न है। तो ये चार GI tag हैं लद्दाख के, याद रहेगा, सिंपल सा है। चलिए ओके, ये पश्मीना वूल है, हाँ वूल पे ध्यान दीजिएगा, पश्मीना वूल लद्दाख से GI टैग है, राइट। शॉल की अगर हम बात करेंगे तो, तो जम्मू कश्मीर पहुंच जाएंगे। ओके, फिर हम आते हैं उत्तराखंड पे। रिसेंटली यानी 2023 के एंड वाले कुछ टाइम में ही 18 GI tags उत्तराखंड को मिले हैं एक साथ। 18 GI tags उत्तराखंड ने ब्रैक किए हैं अपने लिए। कौन कौन से जल्दी से देखते हैं। ये आपको जो पिक्चर दिख रही है मिर्चियों की है, ये जो आपको दिख रही है ये आ, बिच्छू आ, बिच्छू फैब्रिक, बिच्छू बूटी फैब्रिक बोलते हैं, उससे रिलेटेड ये इमेज दिख रही है। इमेजेस देखते चलिए, थोड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है। चलिए, कौन से अठारह GI tag मिले हैं उत्तराखंड से? सबसे पहले अल्मोड़ा लखोरी मिर्च, अल्मोड़ा लखोरी मिर्च, लखोरी मिर्च। तो कैसे पूछा जाएगा? जरूरी नहीं है अल्मोड़ा लिख के दिया जाए, अल्मोड़ा लिख के दे दिया तो आप उत्तराखंड वैसे ही मार्क कर दोगे, एग्जामिनर नहीं लिखेगा। एग्जामिनर लिखेगा बताइए लखोरी मिर्च कहाँ से GI tag है, अटक जाओगे। तो अब हम क्या करेंगे, हिंट लगाएंगे। उत्तराखंड के लिए क्या GI tag लें? उत्तराखंड के लिए हम देवभूमि ले सकते हैं क्योंकि उत्तराखंड देवभूमि के नाम से जाना जाता है। नहीं तो इसके नाम पे फोकस करो, खंड, खंड से खंडर कर सकते हो, ठीक है, और श्रीखंड ले सकते हो, तो कुछ भी ले सकते हो इन तीनों में से। तो हम अलग अलग जगह अलग अलग हिंट लेंगे। पहले ले लेते हैं हम देवभूमि, उत्तराखंड इज देवभूमि। तो यहाँ लाखों देवी देवता निवास करते होंगे ना, देवभूमि है तो, तो लाखों से लाखोरी मिर्च याद हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। बिच्छू बूटी फैब्रिक, भाई खंडर, खंडर में तो बिच्छू मिलेंगे ही मिलेंगे, तो बिच्छू बूटी फैब्रिक खंडर से उत्तराखंड पहुंच जाइएगा। उत्तराखंड मांडुआ फिंगर मिलेट होता है। देखिए पहाड़ों में ना जो ये मिलेट्स की बहुत सारी वैरायटीज़ का इस्तेमाल होता है, उनमें से ही एक है मांडवा। मांडवा एक फिंगर मिलेट है और कहाँ पाया जाता है या कहाँ से GI टैग हुआ है? उत्तराखंड से। तो अब देखो देवभूमि है तो हमारा मन दुआ ही करता रहता है, भगवान ही भगवान है तो पूजा ही पूजा करते रहो। मंदुआ, मांडुआ, मांडुआ उत्तराखंड, खंडर बिच्छू, बिच्छू बूटी उत्तराखंड, देवभूमि लाखों देव तो लाखोरी मिर्च उत्तराखंड। क्लियर हो रहा है जी? हाँ चलिए फिर हम आते हैं Chamoli wooden Raman mask, Raman mask, okay. Then Nainital मोमबत्ती यानी कैंडल्स, ये रामन मास्क है। एंड then Rangwali Pichhora of Kumaon, ये ओढ़ा जाता है, ओढ़नी जैसा होता है पिछोड़ा। कैसे याद करेंगे, फटाफट फटाफट देखते हैं, देखो। ऑल राइट, सो खंडर वाला हिंट ले लीजिए। खंडर में कोई आपको कोई मैन मास्क पहन के डरा रहा है, कोई मैन मास्क पहन के आपको डरा रहा है, कहाँ? खंडर में, तो रमन मास्क हो जाएंगे, वो उत्तराखंड से हो गए। नैनीताल मोमबत्ती, ये तो सीधा सीधा हो सकता है ना। रंगवाली पिछोड़ा ऑफ कुमाऊं, तो ये बहुत देखो इतने ब्राइट कलर्स हैं इसके, रंग वाला। और जो देवभूमि है वो भी पूरी रंग वाली ही होती है, because देवी देवताओं को बहुत ब्राइट कलर के कपड़े पोशाक पहनाई जाती है, तो उससे हम एसोसिएशन बिठा सकते हैं। Then Ramnagar Nainital लीचीज, रामनगर नैनीताल की लीची और रामनगर नैनीताल के, सॉरी रामगढ़ नैनीताल के पीचेस, लीचेस और पीचेस हैं, ओके। लिखाई, देखो ये जो बहुत कॉमन सी चीज़ें होती हैं ना जिनके नाम में सब कुछ आ गया, रामनगर नैनीताल लीची, तो अब इसके बारे में तो क्वेश्चन बन ही नहीं सकता। क्या पूछेंगे, लीची कहाँ से GI टैग है? पूछ ही नहीं सकते, क्योंकि लीची GI टैग नहीं है, रामनगर की लीची GI टैग हुई है, तो ये एग्जामिनर नहीं पूछेगा आपसे, है ना। आपको सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि इसको GI टैग मिला है, क्योंकि अगर ऐसा क्वेश्चन बन गया, ये चार ऑप्शन दे दिए गए, इनमें से किसे GI टैग नहीं मिला या इनमें से किसे GI टैग मिला है, तो बस आपको इतना पता होना चाहिए कि रामनगर की लीची को GI टैग मिला है, रामगढ़ के पीचेस को GI टैग मिला है, ओके। बाकी इनको आपको जगह याद रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं बनेगा। क्वेश्चन बन सकता है लिखाई, लिखाई कहाँ से GI टैग हुई है, तो लिखाई हुई है उत्तराखंड से। इसका मतलब क्या होता है, वुड कार्विंग के ऊपर ये जो लकड़ी होती है ना, उस पर जो कार्विंग इतनी सुंदर दिख रही है ना आपको, ये एक ट्रेडिशनल कार्विंग है, इसको लिखाई कहा जाता है, ठीक है। तो लिखाई, अब देवभूमि है, देवभूमि है तो बहुत सारे रिलीजियस स्क्रिप्चर्स भी लिखते होंगे, तो बहुत लिखाई का काम होता होगा वहाँ पे, बस तो लिखाई देवभूमि से एसोसिएट कर लीजिए। पहाड़ी तूर दाल, जिसे हम अरहर भी बोलते हैं, तो पहाड़ी तूर दाल है उत्तराखंड की। माल्टा फ्रूट, ऑरेंज का बड़ा भाई माल्टा, वो भी उत्तराखंड का हो गया। बुरांश जूस इंपॉर्टेंट है भाई, मेरे ओपिनियन में इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बुरांश जूस। सो बुरांश जूस कहाँ से जीआई टैग्ड है? बुरा अंश रह सकता है क्या देवभूमि में? नहीं रह सकता, बुरा अंश नहीं रह सकता, तो बुरांश हो गया उत्तराखंड का। ये क्या होता है? बुरांश पेड़ होता है जिसे रोडेंड्रोन आर्बोरियम कहते हैं, और इसके फूल का एक शरबत बनाया जाता है, बुरांश जूस इसे कहते हैं। ये उत्तराखंड में बहुत पॉपुलरली होता है, रेड फ्लावर्स से बनता है। फिर उत्तराखंड के लाल चावल एंड उत्तराखंड का काला भात, जिसे ब्लैक सोयाबीन भी कहते हैं, ये ब्लैक सोयाबीन है बेसिकली। सो काला भात और लाल चावल, ये दोनों भी देखो रंग आ गए ना बहुत सारे, काला भात, लाल चावल, और हमने रंग वाली पिचौड़ा देखा ही था, तो ये सब उत्तराखंड के हो गए। Yes, any problem so far? No. गहत, गहत भी एक तरह का पल्स है, राइट। देन झंगोरा, जो मैंने आपको मिलेट बताए थे जैसे मंडुआ, इसी तरह से झंगोरा है, झंगोरा भी एक मिलेट है जो कि उत्तराखंड के अंदर GI tag हुआ है। बेरीनाग ट्री, बेरीनाग तो देवभूमि है, यहाँ ना नाग को भी टी पिलाई जाती है। अगर आप बेरीनाग लेक वगैरह से परिचित हो तो सीधे याद कर पाओगे, बेरीनाग लेक है उत्तराखंड के अंदर। नहीं पता तो ऐसे कर लीजिएगा कि नाग को भी टी कहाँ पिलाई जाती है, उत्तराखंड में, तो बेरीनाग टी उत्तराखंड से GI tag हो गया। चौलाई या रामदाना, जिसको राजगिरा या अमरंथ भी कहते हैं, ये भी उत्तराखंड से GI tag है। तो ये 18 GI tag कहाँ के, उत्तराखंड के, राइट। आगे बढ़ते हैं, आपड़ो राजस्थान पे आते हैं जी। राजस्थान के GI tags कौन कौन से हुए रिसेंटली? तो उदयपुर की कोफ्तगरी मेटल क्राफ्ट, कोफ्तगरी है लेकिन इसमें कोफ्ता नहीं है खाने वाला, कोफ्तगरी इज दिस मेटल के ऊपर बहुत प्यारी सी ये ऑर्नामेंटेशन टाइप किया जाता है, इसको कोफ्तगरी कहते हैं। तो राजस्थानी लोग ना, मारवाड़ी लोग फेमस ही होते हैं चटपटा तीखा खाने के लिए, तो राजस्थानी कोफ्ता खा रहा है, तो कोफ्तगिरी कहाँ से GI tag हो गया? राजस्थान से GI tag हो गया, याद रहेगा, ठीक है। बीकानेर कशीदाकारी क्राफ्ट, कशीदाकारी होती है जिसमें एम्ब्रॉयडरी होती है और मिरर वर्क बहुत इंक्लूडेड होता है, ये रही कशीदाकारी। तो राजस्थान और गुजरात वाले बच्चे तो जानते ही होंगे, मध्य प्रदेश वाले भी, आसपास वाले बच्चे जानते होंगे, जो थोड़े दूर के हैं उनको थोड़ा हिंट पकड़ाना ज़रूरी है, ठीक है। तो कशीदाकारी, कशीदाकारी जिसके अंदर मिरर वर्क लगा हुआ होता है, ये भी राजस्थान का है, बिकॉज राजस्थान के अंदर आपको क्राफ्ट, कपड़ों से रिलेटेड, गुजरात के अंदर कपड़ों से रिलेटेड बहुत क्राफ्ट देखने को मिलेगी। जोधपुर बंधेज क्राफ्ट, बंधेज एक बहुत पॉपुलर कपड़ा है, राइट, तो बंधेज भी राजस्थान का हो गया। बीकानेर उस्ता कला क्राफ्ट, तो बंदेज क्या होती है, टाई एंड डाई का एक तरीका होता है, कपड़े को बांध के डाई करते थे। उस्ता कला, वाह उस्ताद वाह, ऊंट के ऊपर, ऊंट के ऊपर डिजाइन बना दी, हाँ जी। तो ये जो आपको कैमल स्किन के ऊपर डिजाइन्स दिख रही हैं, इसको कहते हैं उस्ता कला, ओके। और ऊंट कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान के अंदर, शाबाश, सबसे ज़्यादा। तो गोल्ड नक्काशी या गोल्ड मनौती वर्क कैमल स्किन के ऊपर होता है, इसको कहते हैं उस्ता कला। कहाँ की है? राजस्थान के। और राजस्थान के भी जो डेजर्ट वाले एरियाज जो ज़्यादा है ना, जहाँ ज़्यादा कैमल पाए जाते हैं, वहाँ ये ज़्यादा होती है बीकानेर। फाइन। सो राजस्थान से हमने कोफ्तगरी का काम देखा, मीनाकारी देखी, बंदेज का काम देखा और उस्ता कला देखी, चारों राजस्थान से GI tag हुए हैं। गो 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 गोवा, आ जाओ जी गोवा पे, गोवा GI tags. तो मैंगो भी है, एक स्वीट डिश बिबिन भी है, काजू भी है, खाने पीने की चीज़ें हैं सारी गोवा से GI tag. तो पहला है मनकुराड़ मैंगो, मनकुराड़ मैंगो, मनकुराड़ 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 के मन मन मनकुराड़ से क्या कर सकते हैं हम? हम्म, मनकुराड़ से कुछ नहीं कर सकते, सीधे याद रखना पड़ेगा, ठीक है।
मनकुराड मैंगो गोवा से GI tag है। मंकी ले लो, मनकू से, मंकू से मंकी ले सकते हो। मंकी गोवा में, आप गोवा घूमने गए हो, मंकी आपका मैंगो लेकर के खा गया, ऐसा कुछ एक्सपीरियंस आपको हुआ है, मंकुराड mango. Goa bebinca, bebinca is this sweet dish, so नाम से ही थोड़ी इंग्लिश सी लग रही है बिबिनका, सो गोवन पोर्चुगीज इन्फ्लुएंस से याद किया जा सकता है। एंड गोवा कैश्यू, गोवा के कैश्यू तो हैं ही famous, right. So Goan cashew, bebinca and mankurad, mankurad mango, okay, ये तीनों आ जाते हैं गोवा से GI tag. Moving over to भाई उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से इस साल काफ़ी सारे GI tag देखने को मिले और आ, कुछ पॉपुलर भी थे जिनको हम पहले से सुनते आ रहे हैं पर GI tag नहीं मिल रखा था, और कुछ फ्रेश भी हुए हैं। तो चलिए देखते हैं, उत्तर प्रदेश की तरफ आते हैं। बनारस पान और खई के पान बनारस वाला, तो बनारस पान जो है, बीटल लीफ जो है, अलग अलग तरह अलग अलग जगहों से ना जो पान के पत्ते होते हैं वो GI tag होते हैं, because अलग अलग जगह के पान के पत्तों में कुछ खूबी होती है उस ज्योग्राफी की वजह से, उस जगह की वजह से। तो बनारसी पान अपनी खूबी के लिए GI tag हुआ है। बनारस पान कहाँ से GI tag है? उत्तर प्रदेश से। कौन सी कैटेगरी है ये वो लिख दिया गया है। बनारस लंगड़ा आम, अब देखो ये पूछे जाने के चांसेस तो नहीं है। बनारस पान पूछेंगे तो आप फटाफट बता दोगे उत्तर प्रदेश। हाँ, लंगड़ा आम पूछा जा सकता है। लंगड़ा आम कहाँ से हुआ? तो उत्तर प्रदेश से हुआ, ठीक है। यूपी का कुछ भी पॉपुलर ले लो, उसमें किसी लंगड़े व्यक्ति को पिक्चराइज कर लो, तो लंगड़ा आम यूपी का हो गया। रामनगर भंटा, भंटा is this green brinjal, Ramnagar का भंटा। तो रामनगर का भंटा और आदम चीनी चावल, ये जो चावल दिख रहे हैं ना छोटे छोटे दाने के, आदम चीनी चावल, तो बहुत आदम काल से राम जी का जो निवास माना जाता है वो यूपी माना जाता है। तो आदम और ये रामनगर का भंटा, तो आदम चीनी चावल में रामनगर के भंटा मिला करके और ऐसी खिचड़ी बना के हमने राम जी को अयोध्या में भोग लगा दिया। तो ये सब यूपी के कॉन्टेक्स्ट में हो गया। रामनगर का भंटा भी आ गया, आदम चीनी चावल भी आ गए, तो ये दोनों चीज़ें यूपी से एसोसिएट हो जाएंगी। आगे और देखो, भोग लगाते हैं तो किसी बर्तन में डालते हैं ना, कौन से बर्तन में डाल के आपने दिया है? बखीरा ब्रासवेयर, बखीरा ब्रासवेयर। तो हमने बहुत बिखेरा नहीं किया कि कटोरी में अलग डालो, प्लेट में अलग डालो, नो, हमने एक ही जगह आदम चीली चावल और हमारा भंटा जो था रामनगर भंटा वो मिला करके और किसमें, बखीरा, बखीरा ब्रासवेयर में भोग लगा दिया राम जी का। राम जी से आप यूपी पहुंच जाओगे। अलीगढ़ ताला, अलीगढ़ लॉक्स बहुत फेमस है, हाँ जी, अब GI tag मिला है जाकर के, तो अलीगढ़ ताला, अलीगढ़ इज इन यूपी, ठीक है, हो ही जाएगा याद इसमें, I don't think so any difficulties there. Then Banda Shajar Patthar craft, this is Banda Shajar Patthar craft, important हो जाएगा because थोड़ा डिफरेंट सी चीज़ है, राइट। और नगीना वुड क्राफ्ट, ये जो लकड़ी के ऊपर काम हो रहा है, नगीना वुड क्राफ्ट। तो आम, बंदा, यूपी का बंदा अलग पहचान में आ जाता है ना, है ना, पर्सनालिटी वाइज, बोली वाइज यूपी के हो गया, बहुत इजीली पता पड़ जाता है। जैसे बिहार का इजीली पता पड़ जाएगा, यूपी का भी इजीली पता पड़ जाएगा। तो बंदा बहुत इजीली पता पड़ जाता है कहाँ का, यूपी का। तो बंदा शजर पत्थर क्राफ्ट आपका हिंट हो सकता है। नगीना वुड क्राफ्ट भी यूपी से ही है।
प्रतापगढ़ आंवला, प्रतापगढ़ यूपी के अंदर है। यूपी वाले बच्चों को ये जगह पता होंगी तो याद करना ईजी होगा, बाकी लोग क्या करें, बाकी लोग याद करें। तो प्रतापगढ़ आंवला भी यूपी से जीआई टैग्ड है। और हाथरस की हींग, हाथरस की हींग। अब देखो आपने राम जी को भंटा और आदम चीनी चावल मिला के बखीरा ब्रासवेयर में भोग लगाया था ना, उसमें हींग डाली थी, तो आपके हाथ में हींग की खुशबू रह गई, हाथ में हींग की खुशबू रह गई जब आप राम जी को भोग लगा रहे थे। तो हाथरस हींग कहाँ से जीआई टैग हो गई? यूपी से जीआई टैग हो गई। तो ये छोटे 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 हिंट्स हैं जो आप अपने भी बना सकते हो। मैं आपको सिर्फ थोड़े थोड़े से प्रेजेंट करती जा रही हूँ ताकि ईजी हो जाए आपके लिए लर्निंग करना। सीधे याद करना, सीधे भी कर लीजिएगा। और भी इसके अलावा बहुत सारे जीआई टैग मिले हैं उत्तर प्रदेश को। जलेसर धातु शिल्प, जलेसर धातु शिल्प, धातु से जो मूर्तियां वगैरह बनाई जाती हैं वो। मैनपुरी की तारकशी, तारकशी का जो काम है मैनपुरी तारकशी। Mahoba Gaura stone craft, Mahoba Gaura stone craft. Sambhal horn craft, ये जो हॉर्न यानी सींग होते हैं तो संभल हॉर्न क्राफ्ट। अमरोहा की ढोलक, अमरोहा की ढोलक। अब राम जी का मंदिर है तो भजन भी बहुत गाए जाएंगे अयोध्या में, यूपी में, तो अमरोहा ढोलक हो गया। उसके बाद Baghpat home furnishings, Baghpat home furnishing, घर जो मंदिर है वो भी होम फर्निशिंग से सजाया जा रहा है, ऐसा कुछ इमेजिन कर सकते हो। Barabanki handloom product, Barabanki handloom product and Kalpi handmade paper, Kalpi handmade paper, ये सारे भी जीआई टैग हुए हैं उत्तरा, उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश के बाद अब बारी आती है मध्य प्रदेश की। यूपी के बाद एमपी आ जाओ जी। तो एमपी को भी कुछ GI Tags मिले हैं, जैसे कि wrought iron crafts of Dindori, ये है रॉट आयरन के कुछ डेकोरेटिव आइटम्स बनते हैं डिंडोरी। तो रॉट आयरन के जो क्राफ्ट हैं उनको बिन डोरी हम टांग सकते हैं किसी भी चीज के मध्य में। रॉट आयरन क्राफ्ट्स को बिन डोरी, बिन डोरी यानी बिना डोरी, बिना थ्रेड के किसी भी चीज के मध्य में टांगा जा सकता है। तो wrought iron craft Dindori Madhya Pradesh हो जाएगा। उज्जैन का बाटिक प्रिंट, बाटिक प्रिंट कहाँ से हुआ? बाटिक प्रिंट हुआ मध्य प्रदेश से, ठीक है। तो बाटिक प्रिंट मध्य प्रदेश। ग्वालियर का हैंडमेड पेपर है, carpet, sorry not paper, Gwalior का हैंडमेड कारपेट, ये भी मध्य प्रदेश से जीआई टैग हो गया। सो, ये भी पूछे जाने के चांसेस बिल्कुल नहीं है, ऑब्वियस है क्योंकि बाटिक प्रिंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। बाटिक प्रिंट कहाँ से जीआई टैग है? तो ये मध्य प्रदेश से, उज्जैन का बाटिक प्रिंट हो गया। रॉट आयरन क्राफ्ट जो है डिंडोरी के, वो एमपी से हो गए। Jabalpur stone craft of Bhedaghat, Bhedaghat के जो स्टोन क्राफ्ट हैं, तो देखो आ, ये भी पिक्चर देख लो यहाँ से, Jabalpur stone craft of Bhedaghat. उसके बाद Waraseoni handloom saris and fabrics, Waraseoni handloom saris and fabrics and very popular Gond painting, Gond painting जो कि गोंड ट्राइब करती है, वो भी, ये तीनों चीजें भी एमपी से जीआई टैग्ड हैं। Got it? चलिए सीहोर शरबती गेहूं, शरबती गेहूं जो बहुत पॉपुलर हैं अपने मिठास के लिए, अपने सॉफ्टनेस के लिए जो रोटी बनती है, तो सीहोर शरबती गेहूं, राइट। Then Sundarja mango Rewa का और मुरैना की गजक, मुरैना की गजक, किसी भी चीज़ के मध्य में आपको मुरैना गजक खिला दी जाए, आप बोलोगे अरे वाह ये तो कभी मोर ही नहीं लगती, हमेशा लेस लगती है, और खिलाए जाओ और खिलाए जाओ। तो मुरैना की गजक आप किसी भी चीज़ के मध्य में खा सकते हो, तो मुरैना मध्य प्रदेश से हो गई। सुंदरजा मैंगो, सुंदरजा मैंगो सारे मैंगो के मध्य में आप रख दो इस मैंगो को तो भी आप पहचान लोगे बड़ा, क्योंकि बड़ा सुंदर है सुंदरजा मैंगो। तो हर एक चीज़ को थोड़ा एमपी से एसोसिएट करके याद कर लो, आपको अदरवाइज ये लोकेशन पर्टिकुलरली याद नहीं भी रहे तो भी स्टेट याद रहना चाहिए। शरबती गेहूँ, सीहोर का शरबती गेहूँ एमपी से हो गया। Fine. West Bihar West Champaran मरचा राइस, तो आप इसको ऐसे याद रखिएगा, मरचा राइस कहाँ से GI टैग हुआ है? बिहार से हुआ है। बिहार वाले बहुत मिर्ची डाल डाल के राइस में खा रहे हैं मरचा राइस। ये दिखने में ना पेपर, काली मिर्च के दाने जितना छोटा छोटा सा दिखता है, गोल गोल, इसलिए इसको मरचा राइस कहते हैं। तो बिहार वाले लोग राइस में बहुत मिर्चा डाल डाल के खा रहे हैं, तो मरचा राइस बिहार से GI टैग हो गया। ओके, पिक्चर बना लीजिए थोड़ी थोड़ी सी, हो जाएगा यार। छत्तीसगढ़ नागरी डूबराज राइस, छत्तीसगढ़ का नागरी डूबरा, डूबराज राइस जो है वो GI टैग हुआ है। तो भाई कितने दुबरे हो रहे हो, दुबले दुबले समझते हो, डूब रहे हो बिल्कुल, इतने पतले हो रहे हो, छत्तीस किलो के रह गए हो, छत्तीस छत्तीस किलो के रह गए हो, इतने डूब रहे हो, इतने दुबले क्यों हो रहे हो भाई? खाना वाना नहीं खाते हो, चावल नहीं खाते हो, नागरी दूबराज खाया करो, एकदम मोटे हो जाओगे। तो छत्तीसगढ़ से है नागरी दूबराज, दूबराज राइस, जैसे कि मरचा राइस कहाँ से था? बिहार से था। तो अलग अलग राइस की वैरायटी अलग अलग जगह से GI टैग्ड है, ध्यान रखनी पड़ेगी। Got it? चलो आगे चलते हैं। कोरतपुर काला जीरा राइस गेट्स GI tag. काला जीरा राइस है ये, कोरतपुर यानी ओडिशा का काला जीरा राइस। अब काला जीरा कहाँ से है? ओडिशा से। तो आप ओडिशा घूमने गए, उड़े जा रही है सारी चीजें, यहाँ कुछ काला काला उड़ रहा है, आपने बोला ये क्या है? काला जीरा, हल्का होता है ना, हवा से उड़ जाता है। काला जीरा, जीरा नहीं था, राइस था वो। सो काला जीरा राइस कहाँ का? ओडिशा। उड़ रहा था इसलिए ओडिशा का। कोरतपुर काला जीरा, जिसको प्रिंस ऑफ राइस भी कहा जाता है, और कोरिएंडर जैसी सीड्स जैसा अरोमेटिक होता है, यानी कि धनिए जो होता है ना, धनिए के बीज उसके जैसा। कोरतपुर काला जीरा राइस ध्यान रह जाएगा। आप जैसे ही ओडिशा में गए हो, आपको काला काला उड़ता हुआ कुछ दिख रहा है, आपने बोला अरे काला जीरा राइस उड़ रहा है, ठीक है, चलिए ओडिशा से उड़ना ले लेंगे हम। Then rasabali, rasabali is what? Sweet dish है ओडिशा की, जो कि मंदिरों में भोग की तरह चढ़ाई जाती है। सो रसबली ओडिशा, ये तो सीधे याद हो जाएगी, इतनी टेस्टी सी मिठाई दिख रही है, है ना। हाँ, इसको खाते होश उड़ गया, हा, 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 रसबली, पूरा अंदर मुंह में रस ही रस हो गया इस रसबली का। सो होश उड़ गए से ओडिशा हो जाएगा।
अरुणाचल के gi tag पे आते हैं। अरुणाचल प्रदेश से तीन प्रोडक्ट्स को gi tag मिला है, राइट। पहला होता है खाओताई, खामती राइस, खाओताई। आपकी कोई ताई है? हैं ताई जी, उनको नाम दे दो अरुणा। अरुणा जी को आप बोल रहे हो खाओ ताई खाओ, राइस है, खाओ खाओ, खाओ ताई खाओ। सो खाओ ताई is what, इसको खामती राइस भी बोलते हैं, वैरायटी ऑफ राइस है। फिर याक चुरपी, याक चुरपी ये एक स्वीट डिश आप समझ लीजिए ये है जो कि याक के दूध से बनाई जाती है और याक प्रोडक्ट पहली बार gi tag हुआ है तो वो याक चुरपी ही है, ठीक है। तो याक चुरपी, याक अरुणाचल में जो याक मिलता है उसके दूध से बना हुआ याक चुरपी gi tag हुआ है। तांगसा टेक्सटाइल, तांगसा, तो तांगसा टेक्सटाइल, अरुणा जो आपकी ताई हैं वो तांगसा टेक्सटाइल पहनती हैं, टांग से लेकर के ऊपर टेक्सटाइल में भरी हुई हैं, वो ढकी हुई हैं। ओके, सो तांगसा टेक्सटाइल भी अरुणाचल से gi tag हुआ है। Andhra Pradesh Atreyapuram Putharekula, Atreyapuram Putharekula, this is another sweet dish, मीठा खिला खिला के मानेंगे gi tag वाले। सो, आत्रेयपुरम पुथारेकुला एक स्वीट डिश है जो कि कहाँ से हुई है? आंध्र प्रदेश से, राइट। तो अब आंधी आई, अब हमें ऐसा तो याद नहीं रहेगा आत्रेयपुरम पुथारेकुला स्वीट डिश है और ऑल that, नहीं, कोई बात नहीं, याद नहीं रहे तो। आंधी आई, आंध्र प्रदेश से हम आंधी लेते हैं, पूरा का पूरा पत्थर फैला गई यहाँ से वहां, आंधी आई पूरा पत्थर फैला गई। सो आंधी आई पूरा पत्थर, तो आत्रेयपुरम पत्थर से पुथरेकुला फैला के चली गई। सो आंध्र प्रदेश से ये मिठाई gi tag है। कारी इशाद मैंगो, कारी इशाद मैंगो कर्नाटका से, कारी इशाद मैंगो। कोई नाटक कर रहा हो तो क्या बोलते हैं, अरे मैं पोएम वोएम सुनाऊंगा, शायरी सुनाऊंगा, पर इरशाद तो करो, तो करो इरशाद, करो इरशाद, हम बोलते हैं ना नाटक करने से पहले, या कोई स्टेज के ऊपर मुशायरा चल रहा है तो क्या बोलते हैं, अरे इरशाद करो इरशाद करो तो मैं कुछ सुनाऊं। तो स्टेज पे चल रहा है नाटक यानी ड्रामा या कुछ आ, आ, किसी भी तरह का मुशायरा, और वो क्या बोल रहे हैं, करो इरशाद करो इरशाद करो इरशाद, तो हम सुनाएं। तो करी इरशाद मैंगो कर्नाटका से gi tag है। And then we come over to Tamil Nadu. Finally ये हमारा last group of GI tags है, काफ़ी सारे gi tag तमिलनाडु को मिले थे, और इसके बाद मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगी और एक आध चीज़ और बताऊंगी भी, ठीक है। सो स्टे स्टे नहीं भी करना तो आपकी मर्जी है, बेनिफिट तो आप ही का हो रहा है, है ना। चलो आ जाओ। सो मनपराई मुरुक्कू। अब देखो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मैं जब मंथली करंट अफेयर में भी आपको पढ़ाती हूँ या अदरवाइज भी हम पढ़ाते हैं आपको gi tag, तो ये चीज़ बताते हैं कि जो लोकल लैंग्वेजेस में नाम होते हैं ना जिन gi tags के, उनके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस कम होते हैं। ऐसे नाम जो कि जनरली सब समझते हो वो एग्जाम में ज़्यादा पूछे जाएंगे, राइट। तो अब जैसे ये हो गया मनपराई मुरुक्कू पूछे जाने के चांसेस ना के बराबर है। वाई? बिकॉज ये जनरल अंडरस्टैंडिंग का है ही नहीं। हाँ, अगर आपसे पूछा जाए सलेम सागो, बिल्कुल पूछा जा सकता है। तो जिनका नाम इंग्लिश में दिख सकता हो या एक कॉमन लैंग्वेज में आपको दिखेगा वही पूछे जाने के चांसेस होते हैं, तो बाकी पे इतना ज़्यादा दिमाग नहीं लगाने की ज़रूरत है। मनपराई मुरुक्कू ये चकली है एक तरह की, जिसको gi tag मिला है तमिलनाडु से। ऊटी वार की, ऊटी वार की ये आ, मठरी या मीठे बिस्किट जैसे आप समझ लीजिए, ऊटी वार की, ऊटी से है ये। Salem sago, Salem sago is what? Sabudana. Salem का सागो जो है वो तमिलनाडु से gi tag हुआ है। Then Athur vetrilai, vetrilai is betel leaf, तो पान का पत्ता आथूर में जो मिलता है वो। उसके अलावा थिक्कल रतन क्राफ्ट, ये रतन क्राफ्ट है जो केन फर्नीचर वगैरह होते हैं। माइलाड़ी स्टोन कार्विंग, तो ये स्टोन से बने हुए जो चीज़ें हैं। देन आ गए आपके कम्बम ग्रेप्स, जो मैंने शुरू में पूछा था, इस तरह की चीज़ें पूछी जा सकती हैं। कम्बम ग्रेप्स नॉर्मली समझ में आ जाएगा, अच्छा ठीक है पूछे जा रहे हैं। सो कम्बम ग्रेप्स कहाँ से gi tag हुए हैं? तमिलनाडु से। मिला आंसर अपने क्वेश्चन का स्टार्टिंग वाले का। चलो उसके बाद जादरी नामकट्टी, जादरी नामकट्टी इज बेसिकली ये चॉक्स हैं, क्ले स्टिक्स, लिखने के काम में आती हैं। ओके, सो पट्टी पे हम लिखते हैं, पट्टी बोलते हैं ना जैसे स्लेट, उस पे हम नाम लिख रहे हैं तो नामकट्टी, नामकट्टी। ओके, और ये तमिलनाडु से हो गया। छेड़ी बूटा साड़ी, ये जैसे पूछा जा सकता है, छेड़ी बूटा साड़ी, तो छेड़ी बूटा साड़ी तमिलनाडु से। ए भाई नाड़ा नहीं छेड़ना है किसी का भी <laughs> ठीक है, बदमाशी नहीं करनी, छोटे बच्चे बदमाशियां करते हैं ना, नहीं करनी है। तो छेड़ी बूटा साड़ी तमिलनाडु से हम नाड़ा हिंट लेते हैं, तो मैंने ये एसोसिएशन बिठाया। कन्याकुमारी मट्टी बनाना, तो मट्टी बनाना कहाँ से जीआई टैग्ड है? आपने बनाना लिया एक, उसको नाड़े में बांधा है और मट्टी में यानी सॉइल में खराब कर रहे हो ताकि कोई नहीं खा पाया, बाद में आराम से धो करके खा लोगे, ऐसे ध्यान रख लीजिए। सो मट्टी बनाना is GI tagged from Tamil Nadu, Tamil Nadu. वैसे कन्याकुमारी का है पर कन्याकुमारी एग्जामिनर नहीं देगा अगर उसे पूछना है तो। ऑल राइट, then Udangudi पनन करुपट्टी, पनांग करुपट्टी, सो ये बेसिकली क्या है, जैगरी है, गुड़ है, गुड़ है जो कि तमिलनाडु से, पाम जैगरी है जो तमिलनाडु से जीआई टैग हुआ है। सो, इसके साथ हो जाते हैं हमारे सारे जीआई टैग जो 2023 में दिए गए थे वो ख़त्म। अगर आपको इनकी डिटेल्स और पढ़नी है, अगर आपको इनके डिस्क्रिप्शंस के बारे में जाना है तो फिर आप मंथली करंट अफेयर सीरीज वगैरह जब पढ़ोगे उसमें प्रॉपर्ली और आ जाएगा, क्योंकि कुछ हायर लेवल एग्जामिनेशंस होते हैं, हो सकता है वहाँ से उनकी क्वालिटी को लेकर के कुछ पूछ लिया जाए, राइट। बट अगर आपको रिकैप के एंगल से देखना था, this is more than sufficient for you. जाते जाते क्वेश्चन आपसे कर रही हूँ, रादर दो क्वेश्चन कर रही हूँ। एक बहुत कॉमन सा क्वेश्चन बच्चों के दिमाग में आता है, मैम कौन से स्टेट से सबसे ज़्यादा जीआई टैग हुए हैं इस बार रजिस्टर, या ओवरऑल अभी तक कौन सा स्टेट टॉप पे है in terms of number of GI tag. तो अगर आप थोड़े भी सिंसियर स्टूडेंट हो, थोड़ा सा भी रिसर्च ओरिएंटेशन रखते हो, थोड़ा सा भी अटेंशन टू डिटेल रखते हो, ये क्वेश्चन का आंसर आप सही दोगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपसे ये है जाते जाते कि which state has the highest number of GI tags in India as on date.
कुछ बच्चे पुराना डेटा उठाएंगे तो गलत आंसर करेंगे, ठीक है। So you have to answer this. मुझे नंबर नहीं चाहिए, मुझे स्टेट का नाम चाहिए। और दूसरा जो क्वेश्चन आपसे है, which state has applied for GI tag for Lakadong turmeric. ये मैंने क्यों डाला? यूजुअली अप्लाइड फॉर के क्वेश्चंस एग्जाम में नहीं आते, पर कई बच्चे ये बोल सकते हैं कि मैम लाकडोंग टर्मरिक जो है उसको gi tag मिल गया पर आपने पढ़ाया नहीं, अभी मिला नहीं है, एडवर्टाइज किया गया, यानी कि उन्होंने अप्लाई किया, फिर जो रजिस्टर्ड जो डिपार्टमेंट होता है वो एडवर्टाइज करता है कि भाई इन्होंने अप्लाई किया है, किसी को आपत्ति तो नहीं है, आप अगर हम इनको gi tag दे दें, कोई क्लेम करना चाहता है तो आ जाओ, कोई आपत्ति जाहिर करना चाहता है तो आ जाओ। तो अभी एडवर्टाइज किया गया है, अभी gi tag रजिस्टर नहीं हुआ है, ठीक है, इसलिए मैं ये क्वेश्चन यहाँ डाल रही हूँ। फ्यूचर में होगा भी तो आपको पता लग जाएगा। तो लाकडोंग टर्मरिक कहाँ से gi tag के लिए अप्लाई की गई है, कौन सा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है, ठीक है। चलिए, सो ये हो गया आज का पूरा session. I really hope you would have enjoyed the session. Recap session था इसलिए थोड़ा हमने फास्ट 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 पढ़ाया है, और ऐसे ही बहुत सारे टॉपिक लेकर के आपके लिए आते रहेंगे। So stay tuned to keep on learning. See you very soon. Until then take good care of yourself. Bye bye.